हेलो प्यारे बच्चों, welcome once again. बच्चों इस वाले वीडियो में हम लोग question number 8 सॉल्व करेंगे exercise 4.3 का। इसमें आपको ना क्या बोलते हैं टेम्परेचर से रिलेटेड क्वेश्चन दिया गया है। आप जब साइंस पढ़ोगे तो वहाँ पर आपको ये पता चलेगा कि जो टेम्परेचर है वो दो तरीके से मेज़र किया जाता है। एक तो उसको सेल्सियस से द्वारा मेजर किया जाता है, दूसरा फ़ारेनहाइट से। जैसे कि टाइम वगैरह को अपने को मेजरमेंट लेना है टाइम की, तो हम क्या करते हैं मिनट भी बता सकते हैं, आवर भी बता सकते हैं, सेकेंड भी बता सकते हैं। तो ये टाइम के यूनिट्स हो गए। उसी तरीके से जो टेम्परेचर होता है ना उसको भी अलग अलग तरीके से नापा जा सकता है। एक फ़ारेनहाइट होता है और दूसरा सेल्सियस होता है। तो देखो, in countries like USA and Canada temperature is measure in Fahrenheit, यानी कि यूएसए हो गया, कनाडा हो गया, वहाँ पर जो टेम्परेचर होता है ना वो फ़ारेनहाइट में मेज़र किया जाता है। Whereas in country like India it is measure in Celsius, जबकि इंडिया वगैरह में जो हम लोग टेम्परेचर लेते हैं वो सेल्सियस में लेते हैं। जैसे कि फोर्टी डिग्री सेल्सियस हो जाता है गर्मी में, ठंड के टाइम पे टेन डिग्री सेल्सियस हो जाता है, इस टाइप से आपने सुना ही होगा। तो इंडिया में हम लोग जो टेम्परेचर लेते हैं वो सेल्सियस में लेते हैं। तो here is a linear equation that convert Fahrenheit to Celsius. यहाँ पर एक इक्वेशन हम लोग को दिया गया है, इसी इक्वेशन के थ्रू हम लोग क्या करते हैं फ़ारेनहाइट को सेल्सियस में कन्वर्ट करते हैं। यानी कि जो फ़ारेनहाइट होता है ना वो nine by five Celsius plus thirty two होता है। ये एक फॉर्मूला है फ़ारेनहाइट को सेल्सियस में और सेल्सियस को फ़ारेनहाइट में कन्वर्ट करने के लिए, ठीक है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि draw the graph of linear equation above using Celsius for X axis and Fahrenheit for Y axis. यानी फ़ारेनहाइट को आपको वाई एक्सिस में ले लेना है और सेल्सियस को एक्स एक्सिस में ले लेना है, और आपको इसी के तरह एक यानी ये इक्वेशन का यूज़ करके ग्राफ ड्रॉ करना है। और उसके बाद फिर सेम टू सेम करके कुछ क्वेश्चन दिए गए हैं कि अगर टेम्परेचर बताइए थर्टी डिग्री सेल्सियस होगा तो फ़ारेनहाइट कितना होगा, या फिर फ़ारेनहाइट अगर इतना है तो सेल्सियस कितना है। तो ये सब तो हम लोग कर ही लेंगे, इसी इक्वेशन में तो बस पुट करना है वैल्यूज़ को और आंसर आता चला जाएगा। मेन है ये वाला काम करना, अपने को यहाँ पर ग्राफ ड्रॉ करना। तो ये जल्दी से यहाँ पर एफ और सी के कुछ वैल्यूज़ ले लेते हैं ताकि अपने को ग्राफ ड्रॉ करने में आसानी हो। ये कॉपी में चलते हैं। तो देखो ये अपने को इक्वेशन दिया हुआ है F equal to nine by five C plus में थर्टी टू। इसका मतलब क्या हुआ कि नाइन बाई फाइव जो है वो मल्टीप्लाई में है सी के साथ, क्योंकि यहाँ पर ब्रैकेट लगा हुआ है तो सिंपल वो मल्टीप्लाई में है, ठीक है। तो अपने को अगर ग्राफ ड्रॉ करना है तो एफ और सी के कुछ वैल्यूज़ तो निकालने ही पड़ेंगे ना, तभी तो हमारा ग्राफ में हम उन पॉइंट्स को डिनोट करेंगे और फिर आंसर निकलेगा। तो हम लोग ने आपको क्या बताया शुरू से ही कि जब कभी भी आप ग्राफ ड्रॉ करो तो वहाँ पर यह ध्यान रखना कि जिसका भी आप वैल्यू निकाल रहे हो, चाहे वो एक्स एक्सिस का हो या फिर वाई एक्सिस का हो। यहाँ पर ध्यान ये अपने को क्वेश्चन में बोल दिया गया है कि जो हमारा सेल्सियस होगा, जो सी वाला होगा वो एक्स एक्सिस में जाएगा और जो एफ वाला है वो हमारा वाई एक्सिस में यानी कि ऊपर जाएगा, ठीक है। तो हमने क्या सीखा है कि हम लोग को आंसर जो है वो डेसिमल वगैरह में नहीं लाना है। डेसिमल में आने के बाद बहुत दिक्कत होता है उसको ग्राफ पेपर में डिनोट करने में, तो अपने को होल नंबर पे ही आंसर लाना है। जैसे कि फाइव हो गया, टेन हो गया, ट्वेंटी, इस टाइप से आ जाता है तो बहुत आसान हो जाता है काम, ठीक है। तो वही हम लोग कोशिश करेंगे। अब उस टाइप से लाना है तो अपन क्या करेंगे, यहाँ पर सी का कुछ ऐसा वैल्यू रखेंगे ताकि ये पूरा सॉल्व हो जाए और हमारा आंसर जो है वो होल नंबर में आ जाए। तो देखो यहाँ पर ये दोनों हमारे क्या है मल्टीप्लाई में है और नीचे में एक फाइव भी है, तो सी का कुछ ऐसा वैल्यू रखो ताकि हमारा जो फाइव है वो आपस में कैंसिल हो जाए, कट हो जाए। तो इसको मैं इस तरीके से लिखता हूँ कि इफ़ यहाँ पर c equal to, यहाँ पर c का ही वैल्यू रखेंगे क्योंकि हम लोग c का वैल्यू रखेंगे तो f का वैल्यू तुरंत निकल जाएगा, वो पूरा सॉल्व हो जाएगा। तो c का वैल्यू अगर मैं यहाँ पर टेन रखता हूँ जो कि फाइव से सिंपली कट हो रहा है, तो c equal to अगर मैं टेन ले लेता हूँ तो f equal to कितना हो जाएगा यहाँ पर Nine by five multiply ten plus में थर्टी टू, तो फाइव टू जा मेरा टेन हो गया यहाँ पर, तो एफ इक्वल टू हो जाएगा नाइन टू जा होता है कितना, एटीन हो जाएगा और प्लस में थर्टी टू, तो एफ इक्वल टू यहाँ से मेरा निकल गया कितना होगा टू और ये हो जाएगा मेरा थर्टी और ये ट्वेंटी मिल करके बन जाएगा मेरा फिफ्टी, यानी कि एफ इक्वल टू फिफ्टी निकल गया। यानी सी अगर अपन टेन लेते हैं तो एफ की जो वैल्यू है वो फिफ्टी निकलती है। तो यहाँ पर मैं लिख लेता हूँ कि सी हमने जब टेन लिया था तो एफ की वैल्यू फिफ्टी निकल गई। उसी तरीके से अगर मैं यहाँ पर ट्वेंटी ले लेता हूँ सी का वैल्यू तो एफ का वैल्यू हंड्रेड निकल जाएगा। तो इस टाइप से जब वैल्यू निकलता है तो बहुत ही काम आसान हो जाता है, तो अपन काम को ईजी करेंगे। आप चाहो तो इसको और कुछ भी वैल्यू ले सकते हो, जरूरी नहीं कि जो वैल्यू मैं बता रहा हूँ या जो आपके टीचर बताए हैं आपको वही लेना है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। मैंने आपको हर वीडियो में बताया है कि आप वैल्यूज़ को अपने मन से लिखिए ताकि आपका काम आसान हो। कुछ ऐसा वैल्यू लिखो जिससे आपका काम आसान हो। जैसे मैंने देखो टेन किया तो एफ का वैल्यू फिफ्टी आ गया, तो बहुत ही सिंपल हो जाएगा अब ग्राफ पेपर मुझे डिनोट करना। उसी तरीके से अगर मैं सी का वैल्यू ट्वेंटी ले लेता हूँ, मान लेते हैं कि जो सी की वैल्यू है वो ट्वेंटी है, तो उस कंडीशन में देखो एफ कितना हो जाएगा nine by five multiply twenty, C की जगह पर अपन ट्वेंटी कर देंगे, ब्रैकेट हटाएंगे तो वो मल्टीप्लाई की साइन लग जाएगी, प्लस में थर्टी टू। तो ये हमारा हो जाएगा F equal to five one जा फाइव, फाइव फोर जा हो जाएगा मेरे यहाँ पर से, अच्छा यहाँ पर फिफ्टी निकला था ना, अभी दूसरा निकल जाएगा, रुक जाओ, फाइव फोर जा हो जाएगा मेरे यहाँ पर से ट्वेंटी, फिर ये हो जाएगा नाइन फोर जा हमारा थर्टी सिक्स और प्लस में थर्टी टू, तो दोनों को ऐड कर देंगे अपन, तो ये हो जाएगा मेरा थर्टी और थर्टी सिक्सटी और सिक्स और टू एट, यानी कि सिक्सटी एट। यानी अगर अपन सी के इतना ले रहे हैं, ट्वेंटी ले रहे हैं, तो एफ की वैल्यू सिक्सटी एट आ रही है। तो सी की वैल्यू यहाँ पर मैं ट्वेंटी लिख लेता हूँ और एफ की वैल्यू सिक्सटी एट लिख लेता हूँ। तो ये हमने दो यहाँ पर पॉइंट्स फाइंड कर लिए सी और एफ के लिए। अब इसी को अपन क्या करेंगे, ग्राफ पेपर में जल्दी से डिनोट कर लेंगे। आइए ग्राफ पेपर में चलते हैं। तो देखो सबसे पहले अपन ग्राफ ड्रॉ कर लेंगे। अब चूंकि मैंने वहाँ पर जो है वैल्यू वो बड़े बड़े निकाल दिए हैं, फिफ्टी सिक्सटी एट इस तरीके से निकाल दिए हैं, तो हम लोग क्या करेंगे इस तरीके से टेन से लेकर के हंड्रेड तक के ग्राफ ड्रॉ कर लेंगे। ज़्यादा बड़ा भी करने की जरूरत नहीं था, अगर मैं सेवेंटी तक लेता तो भी मेरा वो जितना मैंने लिया था ना उतना में काम हो जाता, लेकिन अब सेवेंटी तक लेने से अच्छा है इतना जगह बचा है तो हंड्रेड ही ले ही लेता हूँ, ठीक है। और यहाँ पर हमने से क्वेश्चन में साफ साफ बोला गया था कि जो वाई एक्सिस है उसको आपको फ़ारेनहाइट लेना है और जो एक्स एक्सिस है उसको आपको सेल्सियस में लेना है, इसीलिए मैंने यहाँ पर शॉर्टकट में सी और फ़ारेनहाइट का एफ लिख दिया है, जिससे आपको जब चेक किया जाए ना, जब चेकर जब चेक करें तो वो आपके आसानी से समझ में आ जाए उनको कि आपने सही बनाया है, ठीक है। तो जल्दी सब सॉल्व करते हैं इसको। हमने क्या देखा कि जब हमने सेल्सियस टेन लिया था तो फ़ारेनहाइट फिफ्टी आया था, यानी सी का वैल्यू जब हमने टेन किया तो एफ की वैल्यू फिफ्टी आई थी, तो एफ की वैल्यू फिफ्टी कहाँ गई, ये रही। तो ये वाला जो पॉइंट होगा यही मेरा टेन और फिफ्टी हो जाएगा। उसी तरीके से जब हमने सी का वैल्यू ट्वेंटी लिया था तो उस कंडीशन में एफ की वैल्यू सिक्सटी एट आई थी, तो सी का वैल्यू ये रहा मेरा ट्वेंटी, तो एफ का वैल्यू जो है कितना बोला मैंने सिक्सटी एट है ना, तो देखो सिक्सटी हो गया और फिर यहाँ पर सेवेंटी है। यहाँ पर आपको छोटा छोटा जो लाइन दिख रहा होगा ना, ये छोटे छोटे जो बॉक्स, ये वन से लेकर के टोटल टेन रहते हैं, दो मतलब कि एक बड़े बॉक्स में छोटे छोटे टेन बॉक्स होते हैं। तो आप क्या करना है, छोटे छोटे जो बॉक्स है उनको काउंट कर लेना है। ऊपर यहाँ पर हमारा टेन होगा तो उससे पीछे यहाँ पर हमारा सिक्सटी नाइन होगा और ये जो पॉइंट होगा ये वाला ही मेरा सिक्सटी एट होगा यहाँ पर पॉइंट, ठीक है। तो यही जो पॉइंट मिल गया हमारा, इधर से ट्वेंटी और इधर से सिक्सटी एट आ गया। सेवेंटी से दो लाइन नीचे आना आपको, जो छोटे छोटे लाइन है ना उसमें आना है, ठीक है। जब आपको शायद वीडियो में अच्छे से नहीं दिख रहा होगा, जब आपके पास ग्राफ पेपर में देखोगे तो आपको साफ साफ दिखेगा। तो यही जो मेरा पॉइंट होगा ये हो जाएगा एक्स के लिए ट्वेंटी और वाई के लिए सिक्सटी एट। तो ये हमने क्या किया, पॉइंट्स बना लिए। अब कुछ नहीं करना है, दोनों पॉइंट्स को हम सीधा सीधा मिला लेना है, ठीक है।
तो हम लोग जल्दी से इस पॉइंट्स को आपस में मिला लेते हैं, ड्रॉ कर लेते हैं। तो ये मेरा कुछ इस तरीके से सीधा आ जा, एकदम सीधा करना है अपने को, ध्यान रखना कि आपका एकदम सीधाई में हो, ठीक है। मैं इसको थोड़ा नीचे ड्रॉ कर लेता हूँ। नीचे क्यों ड्रॉ कर रहा हूँ वो भी मैं आपको थोड़ा सा आगे बताऊंगा, जब वीडियो में हम लोग आगे चलेंगे ना तब आपको समझ में आएगा कि मैंने इस तरीके से सीधा क्यों ड्रॉ किया था, ठीक है। तो ये मेरा इस तरीके से आ जा भैया, एक सेकेंड, ये दोनों पॉइंट्स अच्छे से मिल जाओ। हम्म, हाँ ये अब मिल गया अच्छे से। तो ये हमने इसको लाइन ड्रॉ कर लिया। तो ये जो हमारा लाइन है इसका आप इक्वेशन ही बता सकते हो कि ये जो हमने इक्वेशन लिया वही वाला लिया है कि F equal to nine by five C, ठीक है, प्लस में थर्टी टू। ये हमारा इक्वेशन था, उसका ही ये हमारा लाइन ड्रॉ हुआ है, ग्राफ ड्रॉ हुआ है, ठीक। अभी नीचे क्यों मैंने ड्रॉ किया है ये आपको मैंने थोड़े आगे बताऊंगा। अभी जब हम लोग क्वेश्चन सॉल्व करेंगे ना, ये तो हमारे पहला क्वेश्चन सॉल्व हुआ है, वहाँ पर अपने को जो ग्राफ ड्रॉ करने के लिए बोला गया था बस वही हमारा काम हुआ है। अभी उसमें बहुत सारे पॉइंट्स दिए हुए थे, उनको भी अपने को सॉल्व करना है। तो आइए अब उन पॉइंट्स को देख लेते हैं क्या दिया गया वहाँ पर। तो देखो जो पहला क्वेश्चन है उसमें बोला जा रहा है कि if the temperature is thirty degree Celsius what is the temperature in Fahrenheit, यानी कि टेम्परेचर अगर थर्टी डिग्री सेल्सियस में हो तो फ़ारेनहाइट में वही टेम्परेचर कितना होगा। तो बस यही फॉर्मूला आपको पुट करना है और आंसर निकाल लेना है, ठीक है। तो यहाँ पर अपन इसको कुछ इस तरीके से सॉल्व करेंगे। एक सेकंड, थोड़ा सा मैं जूम इन कर लेता हूँ, हो जा भाई, हाँ ज़्यादा हो गया, थोड़ा सा कम, हाँ इतना पर्याप्त है, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा जो फॉर्मूला है वो क्या, ये सेकंड नंबर का अपन क्वेश्चन सॉल्व करें ना, एट्थ का ये सेकंड पार्ट है। तो हमारा जो फॉर्मूला वो लिख लेता हूँ मैं, एफ इक्वल टू हमारे पास है नाइन बाई फाइव सी और फिर प्लस में थर्टी टू, ठीक है। अपने को यहाँ पर सी की वैल्यू जो है सेकेंड वाले क्वेश्चन में वही बोला गया है थर्टी डिग्री, यानी कि सेल्सियस जो है अगर वो थर्टी डिग्री हो तो एफ की वैल्यू कितनी डिग्री होगी। तो एफ इक्वल टू हो जाएगा मेरा nine by five, sorry fifty कर दे रहा हूँ गलती से, मल्टीप्लाई में सी की जगह पर आप थर्टी कर दो ब्रैकेट हटा करके, और प्लस में हो जाएगा मेरा थर्टी टू। तो फाइव वन जा फाइव, फाइव सिक्स जा हो जाएगा मेरा थर्टी टू। तो एफ की वैल्यू यहाँ से कितनी निकल गई, नाइन सिक्स जा फिफ्टी फोर प्लस में थर्टी टू, तो एफ इक्वल टू हो जाएगा मेरा जीरो और फोर हो जाएगा, सॉरी टू और फोर हो जाएगा हमारा सिक्स, और फाइव और थ्री हो जाएगा एट, यानी एफ इक्वल टू हो जाएगा thirty eighty, sorry eighty six degree. तो एफ अगर हमारे सी इक्वल टू अगर हमारे पास थर्टी डिग्री सेल्सियस है तो F equal to eighty six degree Celsius हो जाएगा। ये सेकंड पार्ट हो गया। उसी तरीके से आपको आगे वाले सॉल्व करने हैं, ये थर्ड पार्ट देखते हैं। तो जो सेकंड पार्ट है यानी थर्ड पार्ट सॉरी, उसमें बोला जा रहा है कि if the temperature is 95 degree Fahrenheit, यानी कि हमारे पास टेम्परेचर इस बार फ़ारेनहाइट में दे दिया गया है तो सेल्सियस में कितना होगा। पिछले बार सेल्सियस में था, फ़ारेनहाइट में पूछा गया था, इस बार फ़ारेनहाइट दे दिया गया है, सेल्सियस पूछा गया है। तो बस एफ के जगह पर अपने को 95 डिग्री लिख लेना है। तो सेम ही क्वेश्चन है, ऐसे ही बनेगा हमारा। थर्ड पार्ट लिख लेते हैं अपन। यहाँ पर एफ इक्वल टू दिया हुआ है 95 डिग्री। फॉर्मूला हमारा क्या होता है, F equal to nine by five, उसके बाद सी प्लस में थर्टी टू। आप बार बार फॉर्मूला नहीं भी लिखोगे तो भी चलेगा, बाकी फेयर कॉपी बना रहे हो तो लिख लेना, बाकी आप जितना बार लिखोगे ना उतनी बार ये याद हो जाएगा और दिमाग में अच्छे से फिट हो जाएगा। तो एफ हमारे पास कितना था, नाइन्टी फाइव था, तो एफ के जगह पर मैं नाइन्टी फाइव कर लेता हूँ, इक्वल के उस साइड में मेरा हो जाएगा nine by five C multiply में और प्लस में ये थर्टी टू, थर्टी टू को पहले तो इधर ट्रांसफर कर लो, तो नाइन्टी फाइव माइनस थर्टी टू हो जाएगा। ओहो मैं कर क्या रहा हूँ आज, मेरे को ज़्यादा ज़्यादा हड़बड़ी है। फिर हो जाएगा नाइन बाई फाइव मल्टीप्लाई में सी, माइनस कर लेते हैं, फाइव में से टू माइनस हुआ तो थ्री आ जाएगा, नाइन में से थ्री माइनस हुआ तो सिक्स आ जाएगा, इक्वल के उस साइड में हमारे पास Nine by five multiply C है। तो सी की वैल्यू जाननी है, पूरे को इधर ट्रांसफर कर लो एक ही बार में। तो ये इधर आकर के सिक्सटी थ्री, ये फाइव इधर नीचे था, इधर आकर के ऊपर में हो जाएगा, और ये जो नाइन ऊपर था इधर आकर के नीचे में हो जाएगा, इक्वल के उस साइड में सी हो जाएगा। तो नाइन वन जा नाइन, नाइन सेवन जा हो जाएगा मेरे पास सिक्सटी थ्री। अब सेवन फाइव जो होता है थर्टी फाइव, तो thirty five equal to C लिखूँ या C equal to thirty five degree लिखूँ, बात एक ही है। तो इस तरीके से आप इसको डायरेक्ट लिख दो कि एफ इक्वल टू अगर नाइन्टी फाइव है तो सी इक्वल टू हमारा थर्टी फाइव डिग्री होगा। थर्ड पार्ट भी हो गया, चलिए फोर्थ पार्ट करते हैं। ओहो, फोकस आज अच्छे से नहीं हुआ था कैमरा में, अब अच्छे से आपको दिख रहा है। सॉरी, थोड़ा सा फोकस मैंने ध्यान नहीं दिया, कैमरा में फोकस नहीं हुआ है। तो इस तरीके से आपको इसको करना था, सिंपल है। जैसे यहाँ पर मैंने सॉल्व किया था ना वैसी है, आपको हल्का हल्का दिखा भी होगा फोकस नहीं होने के बाद भी आप इसको इस तरीके से समझ सकते हो आसानी से। हमने पहले थर्टी टू को इधर ट्रांसफर किया, उसके बाद फिर नाइन बाई फाइव को इधर ट्रांसफर किया और कटपीट करके हमने डायरेक्ट इसका आंसर निकाल लिया थर्टी फाइव डिग्री। चलिए इसका जो फोर्थ पार्ट है ना उसे करते हैं। तो फोर्थ पार्ट में हमें बोला जा रहा है कि if the temperature is zero degree Celsius what is the temperature in Fahrenheit, यानी कि अगर सेल्सियस में जीरो डिग्री हो तो फ़ारेनहाइट में कितनी डिग्री होगी। और उसी तरीके से if the temperature is zero degree Fahrenheit what is in the temperature in Celsius, यानी कि अगर वही चीज़ अगर फ़ारेनहाइट जीरो हो जाए तो सेल्सियस कितना होगा, यानी एक ही दूसरे को उल्टा कर दिया, पहले जीरो डिग्री सेल्सियस किया है और फ़ारेनहाइट पूछा है, फिर फ़ारेनहाइट जीरो क्या है सेल्सियस पूछा है, तो दो क्वेश्चन को मिलाकर के एक क्वेश्चन कर दिया गया है। आइए इसे भी सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पर आप इस तरीके से लिख लो कि जो सेल्सियस होगा अगर जीरो डिग्री होगा तो उस कंडीशन में फ़ारेनहाइट कितना होगा, nine by five multiply C है। इस बार मैं फॉर्मूला नहीं लिखता हूँ, डायरेक्ट जीरो लिख लेता हूँ और प्लस में ये हो जाएगा मेरा थर्टी टू। तो ये तो मेरा इससे जब मल्टीप्लाई होगा नाइन बाई फाइव का जीरो से तो जीरो ही हो जाएगा, तो फ़ारेनहाइट इक्वल टू बस थर्टी टू बच गया। तो ये सिंपल हमारा थर्टी टू डिग्री आ गया, पहला आंसर ईजिली आ गया। सेकंड वाला भी आंसर निकाल लेते हैं। उस टाइम बोला गया था कि फ़ारेनहाइट अगर जीरो डिग्री हो तब सेल्सियस कितना होगा, तो यही हमारा फॉर्मूला है। फ़ारेनहाइट की जगह पर अपन जीरो कर लेंगे, इक्वल के उस साइड में नाइन बाई फाइव मल्टीप्लाई में सी हो जाएगा, क्योंकि इस बार सी के वैल्यू अपने को निकालनी है, और प्लस में थर्टी टू। एफ के जगह पर मैंने डायरेक्ट जीरो लिख दिया है सेम फॉर्मूला में, ठीक है। अब अपने को सी का वैल्यू जानना है तो एक एक करके इधर ट्रांसफर करते जाओ। ये जो थर्टी टू है इधर आकर के माइनस का थर्टी टू हो जाएगा, ठीक है, और फिर इन लोगों को भी ट्रांसफर कर देते हैं एक ही बार में। ये हमारा जो फाइव है डिनोमिनेटर में इधर आकर के ये न्यूमरेटर का फाइव हो जाएगा, और ये हमारा नाइन जो न्यूमरेटर में था इधर आकर के डिनोमिनेटर का नाइन हो जाएगा। इक्वल के उस साइड में केवल ये जो सी है वही बच जाएगा, बाकी जीरो था तो उसको लिखने की यहाँ पर जरूरत ही नहीं है, ठीक है। तो ये हमारा कुछ इस तरीके से हो गया। इसको सॉल्व कर लेते हैं, डायरेक्ट तो ये हमारा कट हो नहीं रहा है, तो पहले तो इसको अपन मल्टीप्लाई कर लेते हैं। फाइव टू जो हो जाएगा मेरा यहाँ पर से टेन, टेन का जीरो कैरी कर लेता हूँ वन, फाइव थ्री जा फिफ्टीन और वन सिक्सटीन, तो ये हो जाएगा मेरा वन सिक्सटी डिवाइड बाई नाइन, और ये माइनस में है तो बीच में माइनस की साइन लगा दो, इक्वल टू साइड में सी आ गया। अब इसको अपन थोड़ा सा सॉल्व कर लेते हैं ना, मैं यहीं पर सॉल्व कर लेता हूँ, जगह बचाते हैं, पेज बचाइए, ट्री बचाइए, ठीक है। तो इसको सॉल्व करने के लिए आप डिवाइड कर सकते हो, डायरेक्ट कट भी कर सकते हो, डिवाइड दे दो, दोनों एक ही चीज़ है, तो अपन डिवाइड ले लेते हैं ताकि हमारे देखो, क्योंकि ये दिख रहा है साफ साफ कि पूरा तो कट होगा नहीं, तो पूरा कट नहीं होगा यानी कि डेसिमल में आंसर आएगा। तो यहाँ पर अगर मैं कट पीट में डेसिमल में लाऊंगा ना तो आप कंफ्यूज हो जाओगे। इसी तरीके से आप इसको ऐसे समझो कि नाइन वन जा पहले तो नाइन हो रहा है हमारा, तो सिक्सटीन में से हमारा नाइन कट हुआ तो बच जाएगा सेवन और ये जीरो उतर जाएगा। अब नाइन के टेबल में हमारा सेवेंटी टू आता है और सिक्सटी थ्री आता है, तो अपन सेवेंटी टू तो ले नहीं सकते, सिक्सटी थ्री ले लेंगे। नाइन सेवन जा मेरा सिक्सटी थ्री हो जाएगा, फिर से सेवन बच जाएगा यहाँ पर सेवेंटी में से सिक्सटी थ्री माइनस होकर के, ठीक है।
तो अब सेवन बज गया तो अपन डेसिमल लगाएंगे, यहाँ पर जीरो बढ़ाएंगे, फिर सेवेंटी हो गया तो सेवन टाइम पे फिर हमारे पास वही सिक्सटी थ्री होगा, फिर वही चीज़ सेवन बज जाएगा, फिर वही मतलब कि सेवन सेवन करके आते चला जाएगा, ये हमारा रुक नहीं रहा यहाँ पर। इसका मतलब अगर अपन एफ का वैल्यू जीरो लेते हैं तो जो सी का वैल्यू है ना वो seventeen point seven seven degree Celsius आएगा, ठीक है। अब यहाँ पर ये सेवनटीन पॉइंट सेवन सेवन आ रहा है तो इसको अप्रॉक्स करके आप डायरेक्ट सेवनटीन पॉइंट एट भी कर सकते हो, क्योंकि डेसिमल के बाद जो नंबर्स हैं वो फाइव से ज़्यादा हैं, तो इसको आप क्या कर लो एट लिख लो, सेवनटीन पॉइंट एट। तो इसका ये अप्रॉक्स वैल्यू हो जाएगा कि अगर एफ की वैल्यू जीरो है तो सेल्सियस की वैल्यू जो होगी वो सेवनटीन पॉइंट एट होगी, ठीक है, डिग्री में। अब ये हो गया हमारा थर्ड नंबर भी सॉल्व, सॉरी थर्ड नहीं था यार, फोर्थ था ये वाला, थर्ड तो हमने पहले ही सॉल्व कर लिया, चलिए जो फिफ्थ पार्ट है उसे सॉल्व करते हैं। देखो जो लास्ट क्वेश्चन है ना उसमें हमसे बोला जा रहा कि is there a temperature which is numerically the same in both Fahrenheit and Celsius, if yes find it. यानी कि क्या कोई ऐसा टेम्परेचर भी है क्या जो फ़ारेनहाइट में और सेल्सियस में दोनों में बराबर हो। जैसे कि अभी हम लोग देख रहे हैं कि फ़ारेनहाइट अलग आ रहा है, सेल्सियस अलग आ रहा है, लेकिन कोई ऐसा नंबर भी है क्या जिसमें अगर हम लोग टेम्परेचर लें तो फ़ारेनहाइट में भी बराबर हो और सेल्सियस में भी उसका टेम्परेचर बराबर हो। तो अगर ऐसा कोई है तो उसको जल्दी से फाइंड कीजिए। तो इसको फाइंड करने के लिए अपन क्या करेंगे, यहाँ पर बोला क्या गया है कि दोनों आपस में बराबर हो, यानी कि एफ और जो सी है, यानी कि जो हमारे फ़ारेनहाइट है और जो सेल्सियस है वो दोनों आपस में इक्वल हो। तो मैं यहाँ पर डायरेक्ट लिखता हूँ एफ इक्वल टू सी, ठीक है। इस तरीके से अपन इसको फाइंड करेंगे, यानी सी यानी कि सेल्सियस और फ़ारेनहाइट यानी कि एफ दोनों आपस में क्या होंगे, इक्वल होंगे। कोई ऐसा अपने को नंबर निकालना है तो वो नंबर निकालने के लिए अपन वही फॉर्मूला लगा लेंगे। फॉर्मूला हमारे पास F equal to nine by five C plus में थर्टी टू है। तो अब अपन क्या करेंगे, सी के जगह पर एफ लिख लो या फिर एफ के जगह पर सी लिख लो, दोनों का वैल्यू को सेम कर लो ताकि किसी एक का वैल्यू निकले, अगर अलग अलग रहेगा तो यहाँ पर तो निकाल नहीं सकते अपन। तो जैसे मैं सी के जगह पर ही एफ लिख देता हूँ, क्योंकि हम लोग क्या देख रहे हैं कि हमसे क्वेश्चन में बोला गया है कि दोनों का वैल्यू सेम हो, दोनों आपस में इक्वल हो, तो हम लोग इसको F equal to nine by five F कर लेते हैं इस सी के जगह पर, और प्लस में ये जो है हमारा थर्टी टू हो जाएगा। अब अपन क्या कर रहे हैं कि इस पूरे अपने को तो क्या करना है, एफ का वैल्यू यहाँ से निकालना है, तो एफ को एक साइड करना पड़ेगा। तो हम लोग पूरे के पूरे उठा करके ये पूरा जो एक टर्म देखो इक्वल के राइट साइड में ये एक टर्म है और एक ये टर्म है, ये दोनों आपस में प्लस में है। तो जब मैं पूरा का पूरा उठा करके एक बार इधर लेकर आऊँगा ना तो ये मेरा प्लस वाला इधर आकर के डायरेक्ट माइनस में होगा। वहाँ पर आप इसको डिनोमिनेटर न्यूमरेटर कुछ नहीं करोगे, सिंपल इस तरीके से लिखोगे एफ इक्वल टू ये हो जाएगा मेरा, सॉरी इक्वल टू नहीं, इसको हम लोग इधर ले आ रहे हैं तो ये इधर प्लस में था थर्टी टू के साथ, तो माइनस की साइन लगेगी और ये हो जाएगा मेरा नाइन बाई फाइव एफ, और फिर इक्वल के राइट साइड में केवल ये जो थर्टी टू है हमारा वो बच जाएगा। तो ये ध्यान रखना है कि आप जब पूरा का पूरा टर्म उठा करके इधर कर रहे हो तो वहाँ पर आपको न्यूमरेटर डिनोमिनेटर वगैरह नहीं करना है, ठीक है। तो यहाँ से हमारा ये कितना सॉल्व हो जाएगा, पहले तो अपन मल्टीप्लाई कर लेते हैं, तो एफ माइनस, ओफो मैं इक्वल क्यों लगा रहा हूँ भाई, आज मेरा लगता है ध्यान एकदम नहीं है। तो एफ माइनस हो जाएगा, नाइन के एफ से मल्टीप्लाई होगा तो नाइन एफ डिवाइड बाई में ये फाइव हो जाएगा, इक्वल के उस साइड में थर्टी टू आ जाएगा, ठीक है। अब हम लोग जानते हैं शॉर्टकट तरीका क्या है, यहाँ पर एक फ्रैक्शन है, एक पूरा पूरा है, तो इसको हम लोग इसे मल्टीप्लाई करेंगे, ऊपर माइनस कर देंगे क्योंकि बीच में माइनस की साइन है, तो फाइव के एफ से मल्टीप्लाई होगा तो फाइव एफ आ जाएगा। आप चाहो तो एलसीएम वगैरह भी ले सकते हो, इसके नीचे वन है तो फाइव और वन का एलसीएम फाइव होगा, उस तरीके से बनाओगे तो भी वही होगा। बाकी डायरेक्ट तरीका ये है, शॉर्टकट ट्रिक है। और माइनस में ये हमारा नाइन एफ और डिवाइड बाय में पूरे के ये फाइव आ जाएगा, इक्वल टू उस साइड में थर्टी टू है, ठीक है। यहीं पर सॉल्व करते हैं तो five F minus nine F है, यानी नाइन में से फाइव माइनस करेंगे तो हमारा ये फोर एफ आ जाएगा, ठीक है। लेकिन बड़े वाले नंबर में चूंकि माइनस की साइन है तो माइनस की साइन आ जाएगी। और उसी तरीके से ये जो फाइव हमारा डिनोमिनेटर में है ना, इसको इधर आप डायरेक्ट ट्रांसफर कर दो तो ये हमारा यहाँ से उठ करके इधर जब जाएगा तो ये हमारा न्यूमरेटर में हो जाएगा। थोड़ा सा फोकस नहीं पता कैमरा क्यों नहीं कर रहा है, जैसे मेरा फोकस नहीं है आज वैसे ही कैमरा का फोकस नहीं है। तो ये मेरा थर्टी टू पहले से इधर है, ये फाइव इधर जाकर के मल्टीप्लाई में होगा, तो ये थोड़ी देर पहले हमने मल्टीप्लाई किया था थर्टी टू का फाइव से, तो हमारा वन सिक्सटी के आसपास आया था। तो minus four F equal to हो जाएगा हमारा वन सिक्सटी। अब अपने को तो एफ की वैल्यू निकालनी है तो माइनस फोर को इधर ट्रांसफर कर दो तो एफ इक्वल टू हो जाएगा वन सिक्सटी। देखो फोर जो इससे अभी चिपका हुआ है मल्टीप्लाई में है, तो इधर आकर के वो जो फोर है वो डिवाइड में हो जाएगा, माइनस की साइन नीचे आ जाएगी, लेकिन स्टैंडर्ड फॉर्म में उसको बीच में लिखा जाता है। तो इसको कट कर लो तो फोर वन जा फोर, फोर फोर जा सिक्सटीन हो जाएगा और ये जीरो उतर जाएगा। तो एफ इक्वल टू हो जाएगा हमारा माइनस फोर्टी, ये माइनस की साइन भी उतर जाएगी और ये फोर्टी उतर जाएगी। तो जब हमारा C equal to minus forty होगा ना, तो उस कंडीशन में एफ इक्वल टू भी माइनस फोर्टी ही होगा, ये ध्यान रखना आप। कभी भी जब हम लोग टेम्परेचर लेते हैं तो अगर माइनस फोर्टी डिग्री पे है तो वहाँ पर आपका सेल्सियस भी और फ़ारेनहाइट भी, एक तरह से जीके का क्वेश्चन भी है, कई बार पूछा जाता है कि फ़ारेनहाइट और सेल्सियस बताइए किस पॉइंट पे आपस में इक्वल हो जाते हैं। तो माइनस फोर्टी डिग्री सेल्सियस पे फ़ारेनहाइट और सेल्सियस आपस में इक्वल होते हैं। अब मैंने वहाँ पर जब ग्राफ बनाया था तो एक चीज़ मैं बार बार बोल रहा था कि मैं उसको थोड़ा बड़ा बना रहा हूँ ताकि आपको कुछ समझा सकूँ आगे चल करके। तो अब ग्राफ में जब देखोगे भी ना, देखो इधर हमारा पॉइंट अलग अलग आ रहा था, लेकिन जब इसी ग्राफ को आप सीधाई में देखोगे तो यहाँ पर आप देखोगे कि जब इधर ये हमारा फ़ारेनहाइट वाला है और इधर मान लो हमारा ये आ, क्या बोलते हैं सेल्सियस वाला है, या फिर इसको आप ले लो आपका ये फ़ारेनहाइट हो गया और ये वाली जो लाइन है वो सेल्सियस है। तो आप देखोगे कि यहाँ पर आप जब माइनस फोर्टी में आ रहे हो तो इधर से भी ये क्या में जा रहा है, माइनस फोर्टी पे ही जा रहा है। इसीलिए कभी भी जो ग्राफ हमारा जो सेल्सियस और फ़ारेनहाइट होता है ना, दोनों साइड से जब हम लोग फोर्टी फोर्टी में लेते हैं ना तो दोनों साइड से वो क्या होता है माइनस में इक्वल पे आता है, यानी सेम पॉइंट पे आता है। तो यहाँ पर हमारा फ़ारेनहाइट भी माइनस फोर्टी हो जाएगा और जो हमारा सेल्सियस है वो भी माइनस फोर्टी डिग्री ही होगा। तो इसीलिए मैंने इस ग्राफ को थोड़ा सा लंबा बनाया था ताकि आपको ये जो लास्ट वाला हमारा आया है ना, इसको यहाँ पर भी मैं दिखा सकूँ कि ये एग्जैक्ट होता ही है, केवल ये नहीं कि इक्वेशन में आ गया यानी सॉल्व करने के बाद आ गया तो आ गया, ऐसा नहीं है। आप उसको ग्राफ में डिनोट कर लो, कहीं पर भी आप उसको प्लॉट कर लो, आपका आंसर सेम ही आएगा। Fahrenheit equal to minus forty, then Celsius is equal to also minus forty. चलिए अब हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वाले वीडियो में, यहाँ पर जो अगला एक्सरसाइज है उसे मैं आपको इसी तरीके से एकदम सिंपल मेथड में समझा दूंगा।